नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं SPU update YouTube channel. Mumbai local train के आज के अपडेट के बारे में बात करेंगे। जी हां दोस्तों, Mumbai की लाइफलाइन कही जाने वाली लोकल सेवा को कोरोना के मद्देनजर आम जनता के लिए बंद कर दिया गया है। हालांकि लोकल के बंद होने से नागरिकों को कहीं भी आने जाने में परेशानी का सामना करना तो पड़ ही रहा है, साथ ही साथ जैसे पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं, वैसे वैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का भी किराया बढ़ता चला जा रहा है। इसलिए किराए के रूप में उनका दिन का खर्चा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। दोस्तों, उन सब परेशानी की वजह से Mumbai रेल यात्री संघ की तरफ से मांग की गई कि जिन यात्रियों को कोरोना वैक्सीन का दोनों डोज लग चुका है, ऐसे लोगों को local train में यात्रा करने की छूट देनी चाहिए। संघ ने कहा कि कोरोना का टीकाकरण लेने के बाद अंतर्राज्यीय यात्रा की अनुमति है, साथ ही पर्यटन यात्रा की भी मंजूरी दी गई है। तो सिर्फ Mumbai local train में ही यात्रा करने की मंजूरी क्यों नहीं दी गई है? यह नियम सिर्फ Mumbai local यात्रियों पर लागू क्यों है? वहीं भारी भीड़ में नेताओं के दौरे, सभाएं, उद्घाटन कार्यक्रम चल रहे हैं, तो वहीं आम मुंबईकरों, कर्मचारियों और मजदूर वर्ग के लिए स्थानीय यात्रा पर रोक लगा दी गई है। Mumbai रेल पैसेंजर एसोसिएशन की ओर से मांग की गई है टीकाकरण वाले नागरिक को यात्रा की अनुमति दी जानी चाहिए। सभी रेलवे स्टेशन पर क्यूआर कोड प्रणाली चालू होनी चाहिए। स्टेशनों पर अंदर और बाहर भीड़ भाड़ को रोकने के लिए मेट्रो की तरह एक प्रणाली स्थापित की जानी चाहिए और स्टेशनों के बाहर बैठने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। इसके लिए अधिकारियों को नियुक्त की जानी चाहिए। दोस्तों, Mumbai रेल यात्री संघ की तरफ से लगातार सिफारिश की जा रही है आम पब्लिक local train में यात्रा करने की, क्योंकि आम पब्लिक को सबसे ज्यादा local train बंद होने की वजह से प्रॉब्लम हो रही है। फिलहाल दोस्तों, अभी के लिए Mumbai local train में इसेंशियल सर्विस के अंतर्गत आने वाले लोग, गवर्नमेंट कर्मचारी ही लोग local train में यात्रा कर पा रहे हैं। दोस्तों, Mumbai local train से जैसी कोई नई न्यूज आती है तुरंत अपडेट करेंगे, इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखेगा। तो ये था दोस्तों Mumbai local train के लेकर अब तक की अपडेट। ऐसे ही Maharashtra Mumbai की ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।